कुछ ना कुछ ज़्यादा है कि बस वो माहौल बिगाड़ने के लिए ही हो रहा है। और
राष्ट्रीय पर्व को नहीं मना सकता तो मैं क्या यहाँ उसमें गुलामी में रह रहा हूँ?
नमस्कार, स्वागत है आपका Headlines India पर। मैं हूं नवीन चौहान। आज का मुद्दा है Kasganj, क्योंकि Kasganj में जो कुछ हुआ उसने सबको हैरान कर दिया। Kasganj का चंदन आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन कौन था वो जिसने चंदन की जान ले ली? सवाल यही है, ये मुद्दा क्या वाकई राजनीति के कारण हुआ है या फिर एक सोची समझी साजिश इसके पीछे है? ये सवाल का जवाब हम लेंगे जनता जनार्दन से।
देखो जी, ये तो युगों युगों का इतिहास रहा है कि आ, हमारे ऊपर ना हमेशा बर्बरता हावी रही है। हिंदुस्तान में मुसलमान कहाँ से आया? सबसे पहले बाबर आया, कभी कोई ईरान से आ गया, कभी मतलब सऊदी अरब से, कहीं से भी, ये उधर से लोग, तो इन लोगों ने बर्बरता से धर्म परिवर्तन करवाए, तो वो बर्बरता आज तक उनके खून में आती जा रही है। हमारा बच्चा मर गया, हम लोग फिर भी बड़ी सहजता से इस चीज़ को ऐसे ले रहे हैं जैसे कोई कुछ हुआ ही नहीं है ना। इसमें कोई राजनीति काम नहीं करती। राजनीतिक तो केवल चश्मा होता है मीडिया का देखने का या बात को बढ़ाने का। इसमें राजनीति, जिसका जिस माँ का बच्चा गया, आप उसके आप उससे पूछो, है ना, वो तो दंगे की भेंट चढ़ गया, है ना। तो ये कुछ नहीं है कि ये तो अपना अपना निजी दृष्टिकोण है कि कोई राजनीति उसको कह रहा है या कोई उसको कह रहा है। इसमें राजनीति क्या करेगी? जिस माँ ने अपना लाल खोया उसमें क्या राजनीति करेगी, है ना। किसी चीज़ का इतना ज़्यादा प्रतिक्रिया व्यक्त करना क्या है? अगर मेरा देश में मैं ही राष्ट्रीय पर्व को नहीं मना सकता तो मैं क्या यहाँ उसमें गुलामी में रह रहा हूँ?
ओनली राजनीति। हम सभी लोगों को मिलजुल कर रहना चाहिए। ये हिंदू मुस्लिम के चक्कर को छोड़ देना चाहिए। प्रदेश की और देश की उन्नति के लिए सबको मिलजुल कर रहना चाहिए।
कि जैसे Kasganj में झगड़ा हुआ हिंदू मुस्लिम का, तो ये बहुत गलत बात है। मतलब नहीं कहने का, हमारे देश में रहते हुए, एक ही देश में रहते हुए हिंदू है मुसलमान, उनको सबको सम्मान करना चाहिए देश का, देश के तिरंगे झंडे का। जिसने अपमान किया उसको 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 मतलब ही नहीं कहने का, उसको कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए।
नहीं नहीं, एक बात और भी है, ये भारत है, यहाँ भारत में झंडे लहराने पे इस तरह की बातें कर रहे हैं लोग। ये तो बहुत ही दुख की बात है कि बड़े अफसोस की बात है कि भारत के अंदर यहाँ झंडे नहीं लहराएंगे, कहाँ लहराए जाएंगे? और वो भी छब्बीस जनवरी पे गणतंत्र दिवस के ऊपर इस तरह की बातें कर रहे हैं, झंडे लहराने पर। आप देखो ना कितनी गलत बात है कि ऐसा नहीं बिल्कुल भी होना चाहिए। तो जब ये ऐसी तरह की बातें उठेंगी तो जो देशभक्त लोग हैं उनके अंदर ना आक्रोश भरा जाता है, गुस्सा भरा जाता है उनके अंदर, और बस ये फिर ऐसा हो जाता है।
उनको पीड़ा हो,
उसके अंदर फिर राजनीतिक जो पार्टियां हैं वो इसके अंदर घुस जाती हैं। लेकिन ये गलत हुआ है। ये झंडे छब्बीस जनवरी पे जो झंडे लहराए गए वो तो अच्छी खुशी की बात है कि सब लहराते हैं, बच्चे बच्चे छोटे स्कूल के बच्चे थे वो लहराते हैं, टीचर लहराते हैं, तो उनके ऊपर जो हमला हुआ है वो गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी।
मतलब कड़ी कड़ी से कड़ा एक्शन इसमें सरकार को लेना चाहिए।
हाँ बिल्कुल, सरकार को जो है ना ले रही है वह सरकार, कर रही है सरकार, हाँ ले रही है, क्योंकि सरकार जो है ले रही है बिल्कुल, और बहुत सही एक्शन लेंगी वो।
भाई देखो, ऐसा है कि तिरंगा यात्रा तो पूरे देश में ही निकल रही थी, लेकिन जो झगड़ा हुआ है वो ऐसा लग रहा है जैसे बहुत सोची समझी हो पहले से ही, क्योंकि हथियार भी निकले हैं, बारूद भी, बम निकले हैं, तो इस तरह के अखबारों में आई हुई है, तो ऐसा लगता है भाई पहले से प्लानिंग थी जो है कुछ किस तरह की।
ये जानबूझकर ये कम्युनिकल हार्म पहुंचाने के लिए हो रहा है और कुछ नहीं। वरना तो कुछ सुना, कुछ कहते हैं कि इन्होंने पाकिस्तान के पाकिस्तान के नारे लगाए, कुछ कहते हैं कि नहीं लगाए। कुछ ना कुछ ज़्यादा है कि बस वो माहौल बिगाड़ने के लिए ये हो रहा है और कुछ नहीं।
कम्युनिकल साजिश है और कुछ नहीं है। कम्युनिकल साजिश है और क्या है, राजनीतिक है और कुछ नहीं है। ब्लेम लगाने की बात है कि सरकार को कैसे बदनाम किया जाए, इस साजिश के तहत हो रहा है और क्या है।
मेरा कहना यह है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो मोदी सरकार है वो देश को, अब उत्तर प्रदेश को इस प्रकार से चला रही है और लॉ एंड ऑर्डर पर वो सख्त उसका वो है और हर उसमें उसने इस तरह की से अपने उत्तर प्रदेश को चलाया है ताकि दूसरे आदमी वो ना उठा सके उंगली। लेकिन इस प्रदेश सरकार को यानी योगी सरकार को बदनाम करने की यह एक साजिश है। तिरंगा है, राष्ट्रीय ध्वज है, वो सब सभी लोग लहराते हैं, लेकिन इस तरह की घटना होना, मान लीजिए कोई आदमी कह रहा है कि जा भी रहा तो उसे जाने के लिए मेरे सोचे कि जाने के लिए रास्ता दे देना चाहिए। और ये तो केवल जनता, जो लोग <clears throat> सरकार की इन बातों से पीड़ित हैं, जैसे कि दंगई लोग हैं, गुंडई लोग हैं, वो शासन में उन सबको जो है मारा जा रहा है या उन्हें जेल के अंदर बंद करा जा रहा है, वे लोग इस तरह के पीड़ित हैं, या इस तरह के राजनीतिक लोग पीड़ित हैं कि हमारी सरकार, हमारी सत्ता कैसा है, वे सब इस कांड के पीछे लगे हुए हैं, वही इस तरह के कृत्य जो है कर रहे हैं। हम दृष्टिकोण से देखते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि योगी जैसी शासन, योगी जैसी सत्ता बहुत मुद्दत तक भी कम से कम बीस वर्ष तक उत्तर प्रदेश के अंदर कायम रहे और सेंट्रल में मोदी की सरकार कायम रहे।
तिरंगा यात्रा आखिरकार शव यात्रा में कैसे बदल गई, कैसे चंदन की जान चली गई, इसका जवाब आपको मिल ही गया होगा, क्योंकि जनता बहुत होशियार है और अपनी होशियारी से जनता ने जवाब दे दिया, क्योंकि यूपी की जनता सब कुछ जानती है और सब कुछ देख रही है। इस मुद्दे पर आप भी अपनी राय जरूर रखिएगा, बहुत अच्छे शब्दों में, अच्छी भाषा में। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Headlines India को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।
इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगो पे और सब्सक्राइब कीजिए Headlines India.